Hello everyone, a warm welcome to new YouTube video. I hope you are all fine and safe. This video is all about a prediction of 4th November 2023. So uh, starting with the reading module. Reading की अगर बात की जाए तो रीडिंग का लेवल आपका इजी टू मॉडरेट रहने के चांसेस है। कुछ पार्ट आपके पास ट्रिकी, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग आ सकता है, जिसमें आपको थोड़ा सा माइंड पे प्रेशर देकर आपको क्वेश्चन सॉल्व करने पड़ेंगे। सो स्टार्ट करते हैं पैसेज वन से। पैसेज वन की अगर बात की जाए तो पैसेज वन आपके पास बहुत स्मूथ, बहुत ईजी होगा, आपको ईजिली आंसर फाइंड आउट हो जाएंगे। और पैसेज टू की अगर बात की जाए तो पैसेज टू में भी थोड़ा सा डिफिकल्ट हो सकता है, उसमें कुछ पार्ट आपको ट्रिकीज और कंफ्यूजिंग मिलेगा, जिसमें आपको क्वेश्चन को एक से ज़्यादा बार पढ़ना पड़ेगा क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए। So be prepare for that. और पैसेज थ्री की अगर बात की जाए तो पैसेज थ्री आपके पास मॉडरेट लेवल के आने के चांसेस हैं। So passage two and passage three दो आपके पास पैसेज ऐसे होंगे जिसमें आपको क्वेश्चन जो हैं वो थोड़े से कंफ्यूजिंग, थोड़े से ट्रिकियस्ट मिलेंगे। अगर मान के चलो कि वो बैंड सेवन और बैंड एट के अकॉर्डिंग जो है डिज़ाइन किए होंगे। सो, अगर आपको किसी क्वेश्चन टाइप में दिक्कत है तो हमारी प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर रीडिंग की आपको सीरीज़ मिलेगी। किसी क्वेश्चन टाइप में अगर आपको दिक्कत है तो वहाँ से आप चेक कर, कर सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं हम कि क्या क्वेश्चन टाइप आने के चांसेस हैं। सो बेसिकली स्टूडेंट्स को ज़्यादा कंफ्यूजिंग होती है ट्रू फॉल्स नॉट गिवन में, बट आपको true false not given fourth November के एग्जाम में डेफिनेटली देखने को मिलेंगे और अराउंड सेवन टू एट क्वेश्चन जो हैं आपको ट्रू फॉल्स नॉट गिवन के मिलेंगे। True false not given and yes no not given ये आपको अच्छे से करने हैं। उसके अलावा आपको list of heading, list of heading के आपके पास जो है फोर टू फाइव क्वेश्चन आने के चांसेस है। Along with that MCQs and blanks. Blanks आपके पास टू uh, वर्ड और more than three, no more than three words, ये वाले आपको जो है ब्लैंक्स अच्छे से प्रिपेयर करने हैं। सो बेसिकली क्वेश्चन टाइप आपके पास चार है, that is true false not given, list of heading, MCQs and blanks. So ये चार टाइप ऑफ क्वेश्चन जो है आपको अच्छे से प्रिपेयर करने हैं। अभी देखो, अभी ज़्यादा एक्सपेरिमेंट मत करना क्योंकि अब एग्ज़ाम आपका पास में है। अगर आपका फोर्थ को एग्ज़ाम है तो ज़्यादा एक्सपेरिमेंट मत करना, जो आपका वे है प्रैक्टिस करने का उसी वे पर थोड़ी सी और मेहनत करना। यानी कि ये क्वेश्चन टाइप आपको सेम पैटर्न में, जो पैटर्न से आप सॉल्व करते आ रहे हो उसी पैटर्न से सॉल्व करने हैं। अगर किसी क्वेश्चन टाइप में आपको दिक्कत है देन प्लीज़ इसी चैनल में आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी जिसमें रीडिंग सीरीज मैंने आपके साथ ऑलरेडी शेयर की हुई है। ईच क्वेश्चन टाइप के वीडियोस हैं उसमें कि किस तरह से उसको सॉल्व किया जाता है, तो आप वो देख सकते हैं। चलिए मूव ऑन करते हैं लिसनिंग पार्ट की तरफ। लिसनिंग का लेवल जो है आपके पास ईजी रहने के चांसेस है। ईजी से मेरा मतलब है आप ईजिली जो है सेवन बैंड तक अचीव कर सकते हो, बहुत छोटी सी बातों का ध्यान रख के। सबसे पहले पार्ट वन की बात करते हैं। सेक्शन वन सेक्शन वन की अगर बात की जाए तो सेक्शन वन में वन वर्ड एंड और अ नंबर आने के हाई चांसेस हैं। सो, वो इतना स्मूथ इतना स्लो होगा वो आपका सेक्शन कि आप उसमें टेन आउट ऑफ टेन अचीव कर सकते हो। थोड़ा सा आपको अपने आंसर शीट पर, अपने क्वेश्चन बुकलेट पर क्वेश्चन को अंडरस्टैंड करने पर फोकस देना है। देन आपको इधर उधर देखकर टाइम पास नहीं करना ताकि आपकी लिसनिंग में स्कोर डाउन ना जाए। सेक्शन टू की अगर बात की जाए तो सेक्शन टू में आपके पास एमसीक्यूज, चाहे वो सिंगल एमसीक्यू हो चाहे वो डबल एमसीक्यू हो। डबल एमसीक्यू से मेरा मतलब है जिसमें आपको एक से ज़्यादा ऑप्शन चूज़ करने को मिलती हैं वो वाले एमसीक्यूज। इसके अलावा मैप आने के चांसेस हैं। अगर आपने अभी तक मैप की प्रिपरेशन नहीं की देन प्लीज़ मैप की प्रिपरेशन कर लीजिएगा। सेक्शन थ्री की अगर बात की जाए तो अगेन एमसीक्यूज आने के चांसेस हैं और एमसीक्यूज में अगर आपको दिक्कत है लिसनिंग के तो उसकी भी वीडियो चैनल पर अपलोड है, आप देख सकते हैं। एमसीक्यूज इसमें सिंगल मिलेंगे बट ऑप्शंस जो है वो थोड़ी लेंथी होंगी। सो लेंथी ऑप्शंस का एक नुकसान होता है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स को आदत है कि वो पूरी पूरी जो नीचे ऑप्शंस दी होती हैं उनको रीड करने लग जाते हैं और टाइम उतना नहीं होता। सो, इसलिए आपको क्या करना है, जस्ट राइट कीवर्ड पिक करने हैं और उसके बाद जो है आपको आंसर अच्छे से सुनना है कि क्या बोल रहा है स्पीकर, वो सुन के आपको आंसर पिक करना है। चलिए अब बात करते हैं एमसीक्यू के अलावा मैच द इंफॉर्मेशन भी आने के चांसेस हैं। सेक्शन फोर की अगर बात की जाए तो वो थोड़ा सा फास्ट, थोड़ा फ्लुएंट रह सकता है बट इजी होगा वो सेक्शन और वन वर्ड आने के चांसेस हैं। ओवरऑल अगर बात की जाए तो लिसनिंग में आप ईजिली थर्टी ले सकते हैं। रीज़न कि सेक्शन वन एंड सेक्शन टू पर आपको अच्छे से फोकस करना है। उसमें अगर आपके ट्वेंटी आउट ऑफ जो है ट्वेंटी भी आते हैं तो भी आप इजीली जो है सेवन बैंड तक पहुंच सकते हैं। चलिए बात करते हैं हम राइटिंग की। Writing task one, task one की अगर बात की जाए तो बार लाइन आने के हाई चांसेस हैं। इसके अलावा अगर आपने अभी तक डायग्राम्स की प्रैक्टिस नहीं की, diagram means process diagram along with map, ठीक है, इन दोनों में से कोई भी आ सकता है। सो आपको बार, लाइन एंड डायग्राम इनकी प्रैक्टिस करनी है। और टास्क टू की अगर बात की जाए तो टास्क टू में आपके पास अग्री डिसअग्री तो हमेशा एज ऑलवेज रहता ही है, उसके साथ डिस्कस बोथ व्यूज, इस टाइप के क्वेश्चन आपको करने हैं। आ, इसके साथ साथ आपको एक कैटेगरी और करनी है, that is advantage outweigh disadvantage. So ये तीन टॉपिक हैं जिसमें से आने के हाई चांसेस हैं। और सबसे अच्छा तरीका क्या होता है कि आप ये देख लो कि पिछले मंथ कौन कौन सी कैटेगरीज में से आपको एग्जाम आया है। टोटल टेन कैटेगरीज हैं जिनमें से एग्जाम राइटिंग का आता है।
मान के चलो आप एजुकेशन हो गया, एम्प्लॉयमेंट हो गया, ठीक है, जॉब एंड एम्प्लॉयमेंट एक कैटेगरी होगी, सोशल एक कैटेगरी होगी, हेल्थ हो गया, स्पोर्ट हो गया। तो इन टेन कैटेगरीज को आप अच्छे से एनालाइज करो कि पिछले मंथ में कौन सी कैटेगरी में से एग्ज़ाम आया है। सो, अगर आप देखते हो कि पिछले मंथ में जो है ये ये पैटर्न में एग्ज़ाम आया तो आप खुद से प्रिडिक्ट कर सकते हो कि इस बार आने के किसके चांसेस हैं। So all the best for your exam and this is all about prediction of fourth November. एक रिक्वेस्ट है आपसे कि अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो देन प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना अगर आपको कंटेंट अच्छा लगता है। उसके साथ साथ अपना एग्ज़ाम देने के बाद आपके रिव्यू कि क्या प्रडिक्शन के अकॉर्डिंग ही आपका एग्ज़ाम आया या उसके अलावा आपका कोई एग्ज़ाम आया, तो अपने फीडबैक, आपके वैल्यूएबल फीडबैक जो है हमारे लिए बहुत मायने रखते हैं। सो अपने वैल्यूएबल फीडबैक जो है हमारे तक ज़रूर शेयर कीजिएगा। Thank you for watching this video. Thanks once again.